तो भाई लो कैसे हूँ तो यार स्वागत आपका एक और कौन सुनेगा सस्ता वॉइस ओवर के एपिसोड में हाना जिसके टाइटल से ही पता चल रहा है वॉइस ओवर सस्ती होगी और धंका कुछ भी नहीं मिलेगा हाना पर अब क्या कर सकते हैं फिलाल हम जोर जो उतर रहे हैं जोर जो उतरते ही सस्ती लूट लूटेंगे क्योंकि यार देखो अपन को कभी नहीं मिलती महंगी लूट उतरती ही तो कोई सस्ती गने मिलेगी उन्हें पकड़के भया रस रास करेंगे चार-पांच बंदे ठिला देंगे उसके बाद उनकी गन लूटेंगे फिर ढंक से रस करेंगे अना तो अभी के लिए फिलाल मैं बंद कर रहा हूं नहाने जाना है मैं बताता कितने दिन बाद नहां रहा हूं मैं पर मुझे खुद आइडिया नहीं कोई इसलिए बता भी नहीं सकता हना तो मैं फटाक से जाके आता हूं अब यहां पर इन भाई साब के गेम ने उतरते ही ने धोका देती है ठीक है मतलब गेम छोड़के ये भाई साब गायब हमने सोचा देखो फिरी की किल मिल लिए क्यों ना लें क्यों ना वाइ नौट ठीक है तो उन्हें पेल दिया गया कुछ देर बाद किल आई जाएगी ह अब यहां पर हमारे एक लॉंडे का गंदे भाई गंदे चलाता है ना पर देखो यार क्योंकि मैं मिटी दिल इंसान हूं इसलिए मैंने गं नहीं दिया और मैं खुदी रस करने चल गया ठीक है देखो गंदेने से टाइम वेस्ट होगा और एम सोला के साथ में जीना नहीं चाता आगे तो मैंने बोला भाई तुम लूट लो हाना हम आगे रस करने जा रहे तो आगे कंटेनर्स में बंदे जिस बं बंदे बोल चुका हूं मैं और क्यों बोल चुका हूं मुझे कोई आइडे नहीं है फिलाल के लिए बंद कर रहा हूं वोई सुबर जार एक गोली बार सिंगल में वन टैप है ओ अब यहां पर मेरे पास दूर के लॉंडे ठिलाने के लिया बस M-Solar अथ इतना चलता है इतना विकारी पना चलता है एम सोला से ठिला रहे हो दूर के बंदे एक्सेप्टेबल है एक्सेप्टेबल हम यह कहते हैं साइद इंगलिस में पर यार उसमें भी आईरन साइट मतलब यह तो बाई अलगी लेवल की गरीबी मच रखी थी आप समझ सकते हो क्या हालो रखेते मेरे तो मैंने बोला यह दू अब यहां पर मैंने अपने सस्ते जुगार लगा कि यह पता किया कि यह लॉंडे बेराव से निकल चुके हैं पूट्टेप अगेरा देखके लॉंडों का हाल चाल देखके पता चल गया कि वह रहा उस खाली है तो हम वह रहा उस पर गुज गया और मुझे पता है बाकी लॉंडे आगे की साइट गया है ठीक है जिस साइड में फेस कर रहा हूं तो करना क्या है यह थोड़ देर टीप भाई यहां पर ना यह चीज जो होई ना भाई मेर साथ यह काफी साइथी मतलब एक इस प्रे में तीन लॉंडे और आखिर की गोली से आखिरी लॉंडा ठील जाता है ठीक है नहीं तो रिलोड करना पड़ता उसके बाद साइड में जाता उसके बाद वो लॉंडा कहीं और गुच जाता उसके बाद वो कैम कर देता उसके बाद हम डूडने जाते उसे फिर हमारे एक लॉंडा को वो पूरा खा देता फिर हम उसे खाते यार बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है और उस लंबे प्रोसेस को लंबा करके मैंने लंबा बता दिया तो मैं बस बता रहा जाता है जब एक लॉंडा अकिला बच जाता है तो यहां पर मेरे ख्याल से जोड़ जो खाली हो जाता है फ्लेर ड्रॉप अगेरा होती है हम पर तो वही चलाते और भाई नसे शुरू बिलकुल नसे तो शुरू होंगे यार अब मेरे कहां से जो मेरे पते क्या है अरे एंफोर एंफोर कुछ लिए मेरे पास मेरे टग्या भाड़ निकाल हो मुझे जल्दी यार अब ना बहुत मज़ेदार चीज़ों आती है मतलब हमारा लॉंडा चठक बनके बिलकुल कुटों की तरह कूटते वे जाता है फिलर ड्रॉप के नीचे ठीक है मैंनी जाता क्योंकि मुझे लगी राता है ऐसी कोई सीन होता है जब भी कंटेनर में ऐसे फिलर गिरते हाना तो हमारा लॉंडा अटक जाता है ठीक है तो अब भाई बारी आ गई है टॉर चार करने की ठीक है और जहां तक मेरी अंग्रेजी पता है मुझे तो टॉर पर देखो लॉंड़ा करते हैं नेड से भी निपड़ता भाई तो मैं क्या बोलता हूं भाई तू पहले सारी गने उठा मुझे नीपता वो कहीं पर तेरे पास नी होनी चीए तू गने गिरा ठीक है यही होता है चाटक बने होगे आप जवाब ऐसे लेने जाओगे हाना पर इसका एक सोलूसन भी है है तो पहले थोड़ा मजे ले लेते हैं फिर देंगे यार इसका सोलूसन हना अब निकाल देना मुझे सरसे कि यार ले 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 किरादी किरादी मैंने यार एम फोल नहां है ना हाश्ट तो यार मैं पिछले कुछ दिनों से बढ़िया खेल रहा था हना क्यूंकि नेट नहीं जा रहा था तो गुछसा भी कमा रहा था सब कुछ ठीक चल ला था पर ये बात हजम थोड़ी होगी नेटवर्क वालों को हजम थोड़ी होगी ये बात कि मैं अच्छे से खेल ला हूँ हना थोड़ा सा खुस क्या हो गया मैं लॉंडो ने नेटवर्क की गायप कर दिया उसके उपर अपना लॉंडा फस रखा है हना खेर नेटवर्क आ जा था है थोड़ी देर में तो अब मैं अपने लॉंडे को भाई तु सब कुछ गिरा दे तभी तुझे यहां से निकालेंगे नहीं तो ना जाएगा हना हम निकल लेंगे यहां से तो भाई को मानने ही पड़ता है अब देखो कैसे रोते वह रोते हुए वह चीजें गिराएगा हना मेरे आवास को क्या हो रहा है मेरे पास कुछ है नहीं है भाई एम के 14 पढ़िए ओभी थोड़ दी ले मैंने पूरा अपना सारा समय थोड़ते निकाल मुझे वैसे दर से अब यह यह पता नहीं हेल्मेट वेट्स मैंने सब थोड़ दी मैं वैस कपड़े बैग एक सब थोड़ दिया मैंने हेलमेट भी तो भाई आखिरकार अपना लॉड़ना परसान तो मैं बोलता हूं ससे पहले यह कुछ गलत सीन कर दे हना इसके ममी पापा मेरे को कॉल करें sagdator fighters गलती अंधी 벌्या थोक तो अब इसे निकाल दिया जाता है इसे निकाल दिया जाया ह На तो देखो यार एस Si सिटूएशन में क्या करना है गाड़ी ठोक देनी है ठीक है नेट नूर ज्यादा तरकाम नहीं आते क्योंकि नेट करके देख लिया कुछ फरक नहीं पड़ा तो बगई ठोकूंगा बगई ठोकने से क्या होगा ड्रॉप थोड़ा पीछे की साइड जाएगा नहीं तो अगर पीछे नहीं जाता तो अपने बंदे को बोलना कि गेट इंटरो और आप निकल सकते हो ऐसे सिटूएशन से ठीक है देखो बहुत बार होगा आपके साथ भी होगा या लगबख सब के साथ हो चुका है अभी तक आपके साथ भी होगा आगे तो ये चीज काम आ सकती है ठीक ह में कच्छा नहीं कुलता है तुम कच्छा भी मागो उससे जब तक वो देता है नहीं तब तब तक निकालना मत ठीक है और ज्यादा मत कर देना है और वो कोई लॉंडा परिसान हो जाए गया था तो दिक्कत हो चाहेगी ख्यार आगे देखते हैं अब हम रस करने चलते हैं अब यहां पर पहले बात करते हैं गाड़ी वाले लॉंडे की ठीक है उन्ने गाड़ी ऐसे रुक दी मुझे लगा इनका नेट गया इनसे मजे लेंगे इनकी गाड़ी में बैठके भाई राइड पर चलेंगे पर वो मतलब अचानक से बाहर आके हमारे एक लॉंडा ठिला देते तो ठिलाना पड़ता है और तो और चार का सीजन टू चार जारी हो जाता है यहां पर अपना करे लड़ाई करेंगे और बहुत मजाएगा अपना अपना पर अद्रीक केम्प है वह इसलो गिलिसूट वाला पेल लेकि इसको बोट में साथ हाँ अ है अ है अ है अ है अ हुआ अ हुआ अ है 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 अ है यह उत्ता दी हो लोग बैने वाले है अब यहाँ पर तो कसम से मज़ा है आ गया मतलब लग रहा था कि भाई हाँ पावर्फुल गन है हाथ मैं मतलब रिलोड करना नहीं पड़ा दो तिन लॉंडे ऐसी ठिला गया मैं ठीक है दोनों गन मेरे पर LMG है यह साध लाइट मसीन गन कुछ कहते है फुल पॉम मुझे ठीक से नहीं पता पर दोनों गन ऐसी है जो अगर रिलोड पर लगगी ना भई यह कैंसर और मौद तो पक्का ही पक्का मिलेगी मौद का नहीं पता पर कैंसर तो जरूर मिलेगा दिरे दिरे हाना क्योंकि पुल पार भी बंद है उन्हें भी ठीक लाना है तो रिवाइव करते ही उन्हें पेलने के लिए बिलकुल भगेंगे हम स्मोक वगएरा कर दिया ताक कि कोई और पीछे से ना पेल देया ना थर्ड पार्टी होगी तो अच्छा नहीं लगेगा हमको देखना तो देख इसको हमें साइब ट्यार के लिएया लेरा थेलों इने ब्रीज में धरेंगे लिए अच्छा एच्छा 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 पार्टी है अरे भाईया मैं तो एकसी मजाक में पीक कर रहा था इनने तो फाड़ी दी हमारी मतलब और में भाई पहना तो यहां पे खत्रा बढ़ चुका है अब समल के पीक करना पड़ेगा क्योंकि एक हेड़ सोट लग गया ना भाई खता में बिल्कुल खेल खता में फिनिस हो जाओंगा मैं यहां पे और अपने लॉंड़ी भी पीछे साइड है तो गड़ बढ़ हो जाएगी ठीक है तो आप देखे पीक करेंगे हना बत्तमीजी से नहीं करता नहीं तो मौत मिलेगी सिधा गिराओंगा एग कि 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 अजसे तो खभार से ह।ाँथार से घड्ठक हां बत्तमी चाहती own ड्रistä है प्रास करेंगा 24 कि कार्ज़। तो खः यहाँ शाषवा यह रगजर से लॉड़ी से थाइजा धने कर दो mrॉड़ी प्रास करें तो करेंगा मैं नहीं बड़ी अब भाईया यहां पर कते ही BSS चल दी ठीक है वैसे मुझे यह गन काफी बढ़िया लगती है मतलब आपने फ्लैंक फ्लैंक मार दिया ना कते ही तो लॉंडो को पता भी नी चलता किदर से पेल रहा आप लॉंड़ा इधर उधर कूथते रहते हैं काफी मज़ा आता है वो देखने में हना पर यहां पर क्या हुआ मुझे VSS की गोली लगी तो मुझे आइडिया हो गया था कि किस साइट से चला रहा है वो लॉंडा ठीक है देखो ब्रिच के उधर से कोई चला नहीं रहा होगा क्योंकि यार सिंपल सी बात है बस से कवर था मैं ब्रिच के माँसे लगनी सकती और जब मुझे गोली लगी थी तो राइट साइट से मारकर आया था मतलब स्क्रीन पर बड़ा सा खून जैसा आता है न तो उससे यार मुझे आइडिया हो गया था कि भाईया ये लॉंडा किधर ओपन में इस साइट पे ठीक है 285 डिग्री की साइट पे किधर ओपन से पेल रहा है तो रिवाइव दूंगा मैं उसके बाद पेलेंग यार व्यसेस वाले को तो आप यह यूज कर सकते हैं जिस साइट से चोट वाला निशान आएगा ना भाई मैप में नहीं कह रहा हूं मैं आपके के बगल में कह देख सकते हो और वहां पर आपको व्यसेस वाला मिल जाएगा ठोड़ा ढूंड़ने पर अब कर अब तो यहार यहार यहां पर हमें खबर लगती है कि बिरिज के नीचे भी कुछ लॉंड है हाना कहां से आए क्यू आए मुझे नहीं पता कसम से शायद बिरिज ब्लॉक हो रहा था तो वही वाले लॉंड होंगे यह तो यह नीचे वेट कर रहे हैं ठीक है तो हमने स्पॉर्ट वगरा कर लिया है एक पिलर के नीचे पता नहीं कितने बंदे जाके चिपे पड़े तो देखो लेफ्ट राइट द जीचे आके आके यह थायचे है अव अधिक रिचया है ओ यह अम गाल्न बादव मेंदे रहे हैं आए आँ अ अगल अ अचो आँ अब यहां पर इन लॉंडो का काम 25 तो एक मॉली से ही हो जाता है ठीक है तो बहुत देर तक एक जगह पे लेना घातक सावी तो सकता है मौत भी मिल सकती है तो इन्हें अब लूटते हैं अब कुछ गिने चुने बंदे बाकी है जो कि यार सांप सूप बने होंगे हाना किसी किनारे कुनारे जाके तो उन्हें हम डूड़ेगे अपनी SID वाली कार से हाना SID का full form बता जेता हूं ऐससे इसने के और तो यही था full form ठीक है आवाज कटी है बीच में मुझे full form नहीं पता ऐसा नहीं है आवाज कटी है बीच में ठीक है वो default है कुछ editor का यह हाँ अगे की हो अगे खाल को अगे फाल का यह rat प्लाइच कोच गव्यार्ट के डिचा आपकत। स्वार्यार्डर्णांड कर खाल कि अगे ठीक है ये भाई सापको पता था कि इनके बस से ना इसनके बसका तो ना है ये नहीं पहुच पाएंगे जो उन हाना तो क्यों ना एकाध हमारे लॉंड़े ठीला दे वो तो अच्छा हुआ मुझे इनकी फ्लेश दिग गी है वो जो गंच चलाते वे 32 जलती है वो दिग और मै पी से स्प्रेड देंगे क्योंकि किल्ची अपने को हना तो भाईया बहुत जादा घटिया स्प्रेड देने के बाद आखिरकार लॉंड़ा ठील जाता है ठीक है डीपी जिंदा बाद स्नाइपिंग वगरा इनसे एक भी सौट नहीं लगा तो किल मिल गी अपन को हना काफी खुश किसमत थे हम कि अपने पे डीपी थी 3X के साथ खैर यह कॉंबिनेशन ठीक ठाक चला यार मुझे ठीक लगा बस रिलोड के अलावा बाकी सब तो भेंकर है इसमें दूर रेंज के लिए डीपी है आपके पास पास के लिए M249 है जादा दिक्कत नहीं आएगी इस कॉ मिलते हैं भाई लोग बहुत बहुत सुक्राइब वीडियो देखने के लिए बाई बाई झाल के लिए